अईर्विट समाधान में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम लीवर को मजबूत बनाने के प्रयासों के बारे में बात करेंगे कि क्या इसी चीज हैं कि जो खानी चाहिए और कौन सी ऐसी चीज हैं जिनको खाने से हमारा लीवर मजबूत होता है दरसल लीवर हमारे शरीर का एक ऐसा अंग होता है जो सुचारू रूप से कारे करके हमारे शरीर की कई कारे प्रणालियों को बेहतरीन तरीके से चलाता है इसमें अगर थोड़ी सी भी कमी हो जाए या फिर वो कमजोर पर जाए तो हमारे शरीर के कई कारे रोक जाएंगे जो कम्भीर बिमारियां उत्पन कर सकते हैं। खराब खान-पान के कारण लीवर कमजूर होक्ता है जिस कारण यह ठीक तरीके से काम नहीं कर पाता इसलिए लीवर को मजबूत बनाई रथना बेहत जरूरी है लीवर को मजबूत बनाए रखने के लिए आज हम आयरुवेट समाधान में ऐसे कुछ खाद्य पदार्थों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनका आप नियमित रूप से सेवन करेंगे तो आपका लीवर मजबूत हो जाएगा इनमें सबसे पहले हम बात करते हैं लहसुन की लहसुन में एंटि आक्सिडेंट का गुण पाए जाता है जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही जरूरी माना जाता है वहीं जब बात आती है लीवर को मजबूत बनाने की तो इसमें भी लहसुन का सेवन सक्रिय रूप से कारे करता है कई वेग्यानिक रिपोर्स मे इस बात का दावा किया जा चुका है कि लहसुन का सेवन करने से लीवर को स्वास्थ बनाई रखने में मदद मिलती है इसके लिए आपको करना क्या है रोज सुबह सुबह लहसुन का सेवन करिए एक गलास पानी के साथ और क्या करेंगे आप एक कली लेंगे लहसुन की सिर् गर्मियों में पीता आपको बड़ी आसानी से मिल जाएगा इसे आप चाहें तो आम्तोर पर जूसके रूप में भी प्याफित पिसकते हैं अगर इसका शेक बनाना चाहं तो शेक के रूप में भी आप इससे पीस सकते हैं द Scottish ये आपको अपितेख सेवन कम से कम दो बार जरूर करें बात करते हैं पालक की हरी पत्तेदार सब्जियों में प्रमुख रूप से गिनी जाने वाली पालक का साथ के रूप में सबसे ज़्यादा सेवन किया जाता है पालक में विटामिन सी की मात्रा पाई जाती है विटामिन सी एंटिय औक्सिडेंट के रूप में हमारी शरीर की रोग प्रतिरुदक श्रमता को मजबूत करता है जो हमारे लीवर को कमजोर होने से बचाने के लिए भी कारे करता है इसलिए पालक का जूस का सेवन करने से लीवर को कमजोर होने से बचाया जा सकता है बात करते हैं ब्लेक बेरी की ब्लेक बेरी आपको किसी भी मौसम में आसानी से मिल जाएगी। इसका सबसे ज़्यादा उप्योग स्मूदी के रूप में किया जाता है। इसमें एंटी इंफ्लिमेंटरी गुन पाए जाते हैं। ये एक ऐसा गुन है जो शरीर में विविन प्रकार की सूजन को रोकने का काम करता है। वहीं लीवर में किसी भी कारण से होने वाली सूजन को कम करने के लिए ब्लेक बेरी मददगार होती है। बात कर लेते हैं हल्दी की। हल्दी में एंटियोक्सिडेंट गुन पाए जाता है। इसके साथ साथ हमारे शरीर को कई अन्य रोगों से बचाने के लिए हल्दी बहुत ही महत्पूर भूमी का अदा करती है। लीवर को मजबूत बनाए रखने के लिए और उसकी कारे प्रणाली को सुचारू रूप से चलाए रखने के लिए हल्दी का सेवन सक्रिय रूप से मददार सावित होता है। golden drink के रूप में हल्दी और दूद का एक साथ सिवन कर सकते हैं जिसे आपका लीवर अच्छी तरह से कारे करेगा और ये विमारियों से आपको बचाएगा इसमें करना ये है कि आपको एक गलास गरम दूद लेना है और आदा चमच जो टी स्पून होती है वो आदा चमच लेनी है उसमें हल्दी लेके आप मिलाके और आप उसे पी जाएए आपको बहुत फायदा मिलने वाला है बात करते हैं आवले की आवला एक ऐसा फल है जो कई रूपों में खाने के लिए इस्तमाल किया जाता है इसका अचार जूस और मुर्ब्वे के रूप में आप सेवन कर सकते हैं लीवर को मजबूत बनाए रखने के लिए फल काफी लावदायक माना जाता है नेशनल सेंटर फोर बायो टेकनलोजी इन फॉरमेशन पर प्रकाश एक रिसर्च के अनुसार लीवर को मजबूत बनाए रखने के लिए आवला का सेवन कर सकते हैं इसलिए आप चाहें तो ऊपर बताए गए तीम रूपों में से किसी भी एक रूप में आवले का सेवन कर सकते हैं यानि कि आप इसको मुरब्वे के रूप में खाएं बहुत फाइदे मंद होगा इसे आपके बाल भी खाले हो जाएंगे तो चाहिए जमक भी आ जाएगी और तो और आपका हाट भी ठीक धंग से कारे करने लगेगा तो यह आज का आईरवेज समाधान आईरवेज समाधान जीवन जीने की एक पर्दती है जिसमें बताए गए तरीके एक्सपर्ट्स की राय के मताबक होते हैं जीवन को निरोग बनाने के लिए सबस्क्राइब लाइक और शेयर की जाएरवेज समाधान क्योंगी जाएरवेज समाधान है हरू करनेदान